बिहार के valmiki tiger reserve में एक बाघ बना आदमखोर। नौ महीने से बाघ घूम रहा है और मई दो हज़ार बाईस से लेकर अब तक उसने सात लोगों पर हमला किया है। इसमें से छह लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं एक युवक जख्मी है जिसका इलाज चल रहा है। इधर हाल ही में बाघ ने बीते दो दिनों में दो लोगों का शिकार किया है, जिसमें एक बच्चे की मौत हो गई है। वहीं दूसरा युवक गंभीर है। valmiki tiger reserve के अलग अलग इलाकों में इस बाघ के हमले से लोग भयभीत हैं। करीब पच्चीस दिन से स्थानीय लोगों के साथ साथ विभाग की टीम भी लगी है, लेकिन खास सफलता हाथ नहीं आ सकी है। बताया गया है कि करीब चार सौ लोगों की टीम में दो सौ पचहत्तर लोग स्थानीय हैं, वहीं बाकी विभाग के साथ साथ कुछ लोगों को बाहर से बुलाया गया है। पच्चीस दिन से जोर शोर से टीम लगी है, लेकिन बाघ हाथ नहीं आ सका है। बाघ आगे आगे और वन विभाग की टीम पीछे पीछे। स्पेशल ट्रैंक्विलाइजर गन से हैदराबाद से आई टीम ने बाघ पर चलाया और बाघ को लगा भी, लेकिन वह कर्मियों के हाथ से निकल गया। एक टाइमलाइन आपको बताते हैं। चौदह मई को नौवतवा निवासी तेरह वर्षीय राजकुमार की मौत। वहीं बीस मई को कटहल गांव की रहने वाली विधवा महिला पार्वती देवी की मौत। चौदह जुलाई को बैरिया काला गांव निवासी धर्मराज काजे की मौत। बारह सितंबर को काम करने खेतों में गई बुलबंदी देवी की मौत। इक्कीस सितंबर को बैरैया के पास सेहरा में राम प्रसाद उरव की मौत। पांच अक्टूबर रात बारह बजे बारह वर्षीय बगड़ी कुमारी की मौत। सात अक्टूबर की सुबह डुमरू गांव निवासी युवक संजय महतो जख्मी। लेकिन अब बगहा में मार दिया गया है आदमखोर बाघ। इस बाघ ने नौ लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी अन्य खबरें जानने के लिए आप देखते रहिए एबीपी लाइव।